आज हम नानी के किचन में वाइट चिकन हांडी शाई हांडी बना रहे हैं मैंने हांडी करम के उकुल रख दिये हैं आप इसमें हम तेल डालेंगे तेल करम हो चुका है वाइट चिकन शाई हांडी में हम तीन अज़त दालची मीं के तिपर डालेंगे पांस ती छे अज़त लॉंग डालेंगे फीक की एक चमच जीरा डालेंगे और इसको अच्छ तरह से पहले राइट करेंगे और 12 प्यास मैंने पीस के objet वे डालेंगे इसमें अब इसमें मैं इसमें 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 यह प्यास voor डालेंगे इसको हम सिर्फ प्राज सा पानी पुकाएंगे के इसको पैंग जाल जाएंगे बोल्ड में ही करना पानी इसका तूप जाएगा इसको नहीं हो गया आप इसमें भी प्रिगन डालेगे करना पॉर्ण फिक हैना इसको अच्छी करा के लिम्हीं हम रूणे बेले लागा जबाते हम पैंगे जाएगा उल्भ प्रिटी अचिकार को बेले में अच्छी अच्छी करा में अच्छी नहीं Sig rub hem इसको अगी हम अब शिकर आजिए बूहनेंगे पहले अच्छा फूली तरह ये चिकर अपना फलर्स चेंज कर लेगी फिर हम इसके मसाले बागर डालेंगे अब यहां हम चिकन में अध्रक लसन का पेस्ट आ लेंगे अध्रक मैंने चौप की हुई है और लसन को पीच की है एक चमच लसन और एक चमच अध्रक भरके अब इसको अच्छी तरह से हम भूनेंगे अध्रक लसन की सिमेर भी खतम हो जाए और उसका कच्छा पन भी इसमें चिकन में और फ्रे थोड़ा पानी डाल के हम रख देंगे जब तक ही चिकन जल जाएगी फिर मसाले एक करेंगे नमक अमक कुछ भी नहीं डाला हमने सिर्फ अध्रक लसन और इससा प्याज चाल रहा था इसको पहले हम अच्छी तरह से थोड़ा भूना है फिर पानी डालना है पानी डाल के इसको ढग देंगे तक चिकन गलेगी के इसके मसाले डालेगे इसका पानी पुष्को चुक है अब इसमें हम एक जमत शोड़ी लाएची बिसी हुई अच्छी तरह से हमारी हांडी शाही चिकन बन रही है हमारी शाही हांडी चिकन बन रही है मैंने इलाएची डाल दी नमक डाल दिया और यह मैंने दो चमच दूब में दो चमच खशकाश दो चमच कदाम और एक चमच खोकरा डालके पीस लिया हैं अब इसको मिलाएंगे इसमें अची तरह से और पूनेंगे इसमें एक चमच भरके काली मेश कटालेंगे और आधा चमच शाही जीरा पीतालेंगे और इसको अभी अच्छी तरह से हम पूनेंगे मसाले के साथ काली मेश आप ज्यादा कम करना चाहें तो आप अपने साथ से कर ले और नमक चेक कर ले फिर आप अपने साथ से वो नमक को भी ज्यादा कम कर सकते हैं आधा चमाच आप कुटी लाल में शिरा लेंगे और इसको आप अच्छी तरह से हम भूनेंगे अब तहां तेल दे के ऊपर आज सुका है इसका भी इसमें में एक प्याली दही में लागूरी और इसके साथ पिर भूनेंगें दही का पानी पुश्क होगा अब इसको पांच मिनटे लिए छोड़ देंगे इसका पानी पुश्क होगा फिर इसमें हरी में डालेंगे अब यहां तब चार दने हरी में डाल दूंगे और तो से तीम चमच क्रीम का डालेंगे इसके अब आंच हलकी कर देंगे हमारे चिकन शाई हांडी तेल पे आ जाएगी तो रेडिये साथ करेंगे हमारी शाई हांडी रेडिये मैं इसके उपर अध्रक डाल दूंगी अब हरी में इच्छे डल गी अभी कैसी लगी पर में उसमें बताया करें लाइकन शेयर किया करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें तोड़ी से में इसके उपर ताली में इच्छ ड़क दूंगे प्रेडिये हम सब्सक्राइब करेंगे हमारी चिकन शाई हांडी कैसी लगी जरू बताईएगा यह हमारी चिकन शाई हांडी तैयार हो गई और अब नोशी जान करेंगे कैसी लगी कमेश में जरूर बताईएगा लाइक न शेयर किया करें अपके लापेस जौाओं में